आज हम सभी लोगों के लिए, हम जो भी मार्केट से जुड़े हुए हैं, चाहे हम नए इन्वेस्टर हो या पुराने इन्वेस्टर, आज हमारी लाइफ में पहली बार हमने देखा है कि मार्केट यहाँ पे 3:30 के बाद भी काम कर रहा था। लगभग 5 बजे आज मार्केट ने क्लोजिंग दी है, रीओपन हुआ था 3:40 पे मार्केट। आज आज हमारी लाइफ में एक हिस्टोरिकल डे था, पहली बार हमने मार्केट में ऐसा देखा है। तो मैं आपको बताता हूँ, मार्केट में डेली ही हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है, चाहे आपको कितना एक्सपीरियंस हो जाए। मुझे आज याद आता है, आज से लगभग 10 साल या 12 साल पहले जब मैं अपने मास्टर्स में था, जब मैं अपना MBA कर रहा था, उस टाइम भी सेम दिक्कत आई थी। और लेकिन उस टाइम फर्स्ट हाफ था मेरे ख्याल से, ऐसा ही 10-11 बजे का सेशन था कुछ, और अचानक ही वहाँ पे निफ्टी में होल्ड हुआ था कुछ टाइम के लिए। लेकिन उसके बाद वो थोड़ी ही देर के बाद वो जस्ट चालू हो गया, ट्रेडिंग वहाँ पे बंद रही थी कुछ टाइम के लिए। एनएसई बीएसई दोनों ही बंद थे वहाँ पे। आज की अगर बात करें, आज तो केवल एनएसई बंद था, बीएसई में यहाँ पे एक्टिविटी चालू थी। एनएसई में इनके दो जो दो इनके नेटवर्क प्रोवाइडर है टेलीकम्युनिकेशन के, वहाँ पे टेक्निकल फॉल्ट आया, जिसकी वजह से लगभग 10:30 बजे से यहाँ पे ट्रेडिंग बंद की गई 3:30 तक। उसके बाद 3:40 से 5 बजे तक का दोबारा से सेशन स्टार्ट किया गया। ये स्टार्ट करने का मेन वजह ये भी है क्योंकि कल यहाँ पे एक्सपायरी है, मंथली एक्सपायरी है, उससे पहले अगर आज ये ऑन नहीं होता, मतलब एक्टिविटी चालू नहीं होती, तो काफ़ी यहाँ पे लाखों या करोड़ों लोगों को यहाँ पे अच्छा खासा नुकसान होता, एफ एंड ओ में जो खासकर से जो ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए। हम जैसे लोग जो हम डिलीवरी उठाते हैं लिमिटेड शेयर्स की, जितना हमारे पास पूंजी रखा है, जितना हमारे पास कैपिटल है, तो हम लोगों की सेहत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आज ही मेरे को ध्यान आ रहा था, जब ऐसा हुआ तो मैं अपने आप को कह रहा था कि मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, मार्केट 2 दिन के लिए बंद हो जाए, मार्केट 4 दिन के लिए बंद हो जाए। आपको याद होगा इससे जस्ट पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक बोनस टिप के बारे में कि हमें उस शेयर को खरीदना चाहिए जिस शेयर को हम आने वाले 5 साल तक अगर ट्रैक ना भी कर पाए, हम अपने मोबाइल में मार्केट चेक नहीं कर पाए, अगर मार्केट बंद हो जाता है आने वाले 4-5 सालों तक, तो भी उस शेयर में जो हमने पैसा लगाया है हमें कॉन्फिडेंस रहे कि वहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट आएगा। आज सेम वही चीज़ हमें देखने को मिली है। यहाँ पे निफ्टी केवल एक दिन के लिए बनता और एक दिन भी नहीं, एक्चुअली ये लगभग 4-5 घंटे के लिए बनता, तो मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मैंने कहा एक पैसे की दिक्कत नहीं है, मार्केट यहाँ 2 दिन के लिए बंद हो जाए, 4 दिन के लिए बंद हो जाए, हाँ बस ये है कुछ शेयर खरीदने हैं वो नहीं खरीद पाएंगे, अगर कोई शेयर बेचना है तो वो नहीं बेच पाएंगे एनएसई में। बीएसई में हालांकि यहाँ पे कारोबार चालू था। एक मैं आपको बोनस टिप अभी स्टार्टिंग में ही बता दूं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आज के जो सिनेरियो है उस पर बिल्कुल खड़ा उतरता है। हमें कभी भी किसी भी स्टॉक में या निफ्टी में मार्जिन उठा के कभी भी ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग नहीं करना चाहिए। इन्वेस्टिंग मतलब जो 2-3-4 दिन के लिए यहाँ पे हमें मार्जिन प्रोवाइड किया जाता है। मैंने आपको बता रखा है कि इससे पहले लगभग वही 10 11 12 साल पहले मैंने भी मार्जिन में पैसा उठाया था। उस टाइम मुझे लॉस हुआ था। I think मुझे याद आता है 50,000 रुपये से मैंने 3 लाख रुपए का माल उठाया था। और वो बेवकूफ़ी क्या थी मेरी, या ना समझी आप बोल लो, नादानी से बोल दो, नॉलेज नहीं थी, तो मैंने केवल भारती एयरटेल के ही शेयर उठा लिए थे। मुझे याद आ रहा है आज भी लगभग 285 या 295 पे मैंने शेयर उठाया था और पचास हज़ार के कैपिटल से मैंने पूरा तीन लाख का माल उठा लिया था। लगभग एक लाख एक लाख सॉरी एक हज़ार शेयर मैंने उठाए थे। मैंने सोचा पाँच रुपये बढ़ेगा तो भाई साहब पाँच हज़ार रुपये बन जाएंगे, दस रुपये बढ़ेगा तो दस हज़ार रुपये बन जाएंगे। मैंने ये नहीं सोचा कि अगर दस रुपये गिरेगा तो दस हज़ार रुपये डाउन हो जाएंगे। वो एक्चुअली गिरता गया, मेरे ख़रीदने के बाद पाँच रुपये गिरा, दस रुपये, तो तीन चार दिन के बाद मुझे स्क्वायर ऑफ करना पड़ा, जिसमें मुझे लगभग पैंतीस चालीस हज़ार रुपये का नुकसान हुआ। उसके बाद भी और मेरे को नुकसान हुआ लगभग पचास हज़ार रुपये का उस टाइम मेरे को उस सेशन में नुकसान हुआ था, लगभग पाँच दस दिनों के आसपास में। तो मैं आपको आज बोनस टिप यही बताना चाह रहा हूँ कि कभी भी हमें मार्जिन मनी का यूज़ नहीं करना चाहिए। आज मैंने कोई मार्जिन मनी का यूज़ नहीं कर रखा है और मैं आपको सजेस्ट करता हूँ आपको भी नहीं करना चाहिए। तो हमारी सेहत पे भगवान की दुआ से एक पैसे का फ़र्क नहीं पड़ा जो आज ट्रेडिंग बंद थी। मैंने कहा कोई बात नहीं, चार घंटे मार्केट को ट्रैक नहीं करेंगे या कल ट्रैक करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फ्यूचर एंड ऑप्शन में मैंने आपको बता रखा है कि मैं उतना वहाँ पे कुछ भी इन्वेस्टिंग नहीं करता हूँ, क्योंकि उसमें ह्यूज कैपिटल चाहिए। अगर हमारे पास बीस लाख, चालीस लाख, पचास लाख की कैपिटल है तभी उसमें ट्रेडिंग करना चाहिए यानी इन्वेस्टिंग। तो वो मेरे को उतना समझ में नहीं आते। मेरा कैपिटल का साइज़ भी मैंने आपको बता रखा है, कोई छुपाने वाली बात नहीं है। दस लाख के आसपास मेरा कैपिटल का साइज़ रहता है यहाँ पे। तो अब अगर मैं बात करता हूँ, आज जो मैंने शेयर में परचेजिंग करी है, एक शेयर मैंने सेल किया है और एक शेयर मैंने बाई किया है। आज की बात करें तो BPCL में मैंने यहाँ पे सेलिंग करी है। मैं आपको लाइव पोर्टफोलियो दिखाऊंगा, मैं आपसे लाइव पोर्टफोलियो शेयर कर रहा हूँ कुछ टाइम से। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, लाइव के नाम से मुझे ध्यान आया, नेक्स्ट वीक मैं ट्राई कर रहा हूँ आप सभी लोगों से यूट्यूब पे लाइव मिलने का। प्रभु की इच्छा रही तो नेक्स्ट वीक हम लोग यहाँ पे लाइव मिलेंगे। एंड आज की अगर बात करें BPCL में मैंने यहाँ पे थोड़ी सी बिकवाली करी है कुछ शेयर्स की। एंड इसके अगर एक्स डिविडेंड की बात करें तो सोलह रुपये का इसका एक्स डिविडेंड है, जो कि सत्रह अठारह तारीख था। तो प्रभु की कृपा से वहाँ पे सोलह रुपये का हमें डिविडेंड भी आएगा, जिसकी पेमेंट I think seven या एट मार्च को करी जाएगी। और आज की जो मैंने बिकवाली करी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आज देख सकते हैं BPCL में मैंने पंद्रह शेयर सेल करे हैं और इस पोर्टफोलियो से मैंने कंप्लीटली एग्जिट कर दिया है BPCL. चार सौ तिरालीस रुपये में हमने सेल किया है और चार सौ उनतालीस रुपये में बंद हुआ है। और आज का अगर हम लो और हाई देखते हैं, चार सौ छब्बीस का लो है, चार सौ पैंतालीस का हाई है। तो लगभग हमने हाई के आसपास ही सेल किया है। हालांकि मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था इसमें सेलिंग करने का, लेकिन ये बयालीस चौवालीस पे आके यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आती है, तो आज मैंने प्रभु का नाम लेके बुक कर ही दिया इसमें, यानी थोड़ा सा प्रॉफिट। अगर ये वापस नीचे आएगा तो हम इसको और खरीद लेंगे। चार सौ पच्चीस के लेवल पे हालांकि आया था, हम चाहते तो थोड़े ले सकते थे, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। चार सौ दस बीस के आसपास आएगा तो ले लेंगे, नहीं आया तो कोई बात नहीं भाई, प्रभु की कृपा से माल हमारे पास रखा हुआ है। मैंने आपको बता रखा है मैं मार्केट के दोनों डायरेक्शन के लिए तैयार रहता हूँ। नीचे आएगा तो खरीद लेंगे, ऊपर जाएगा तो प्रभु की कृपा से माल है बेच देंगे। अगर इस पर्टिकुलर शेयर की मैं बात करूं, BPCL में हमारी यहाँ पे इस पर्टिकुलर पोर्टफोलियो में जो था थ्री एटी का मेरा लेवल था। मैं अगर आपको दिखाता हूं, आप देख सकते हैं BPCL थ्री एटी की हमारी यहाँ पे खरीद थी और उसमें लगभग वही सेम 445 और 425 का हाई और लो है। तो इसमें हमने प्रॉफिट बुकिंग करी है, लगभग 17-18% का हमारा इसमें प्रॉफिट बना है और 16 रुपये वहाँ से भी हमारे पास आए हैं, जो एक्स डिविडेंड इसका हो चुका है। तो हमारा इसमें पेट भर जाता है, या देखा जाए तो 20% प्लस का प्रॉफिट है। मैंने आपको बता रखा है मैं 10, 15, 20% पे ही प्रॉफिट बुकिंग करता हूँ। और माल रखा हुआ है BPCL में। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ये नाना करते हुए 500 से 550 जाएगा अगले 2-3 महीने के अंदर। क्या पता अगले एक महीने के अंदर ही हमें देखने को मिले, लेकिन जैसा गवर्नमेंट ने बताया है, अभी दोबारा से उनकी कमेंट्री आई है, जुलाई अगस्त के आसपास में इसका जो डाइवेस्टमेंट का काम है वो फाइनल स्टेज पे पहुंचेगा। तो अभी ये थोड़ा वोलेटाइल रह सकता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे रह सकता है। ऊपर जाएगा तो आराम आराम से करके बेचेंगे। इसका जो नेक्स्ट मैं सेलिंग करूंगा सोच रहा था मैं, आज मैंने जीटीटी ऑर्डर भी एक्चुअली लगाया है अपने दूसरे पोर्टफोलियो में। एक मैंने लगाया है 465 में एंड 495 में। उसके बाद हम 550 के आसपास बेचेंगे। उतना माल मैंने रखा हुआ है अभी मेरे पास, I think ये 20-25 हज़ार का माल और रखा हुआ है और यहाँ पे हमने लगभग अभी सात हज़ार का माल अभी यहाँ पे सेल कर दिया है। उसके बाद जो एक शेयर में आज मैंने प्रॉफिट बुकिंग के साथ साथ एक जो मैंने बिकवाली के साथ बाइंग करी है वो है pfizer। pfizer को काफ़ी तोड़ा गया है पीछे, अगर देखा जाए तो इसमें मेरी जो एवरेज प्राइस है वो लगभग सैंतालीस सौ के आसपास है और हो सकता है आप लोगों का भी एवरेज प्राइस उसी के आसपास हो या उससे ऊपर भी हो। आज एक्चुअली एक कमेंट आया था मेरे पास हमारे एक दर्शक का, उन्होंने pfizer के बारे में पूछा था। तो मैं आपको बता दूं pfizer का मैं ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बना चुका हूं, आप चाहो तो ऊपर आई बटन पर CLICK करके उस वीडियो को देख सकते हैं, जहां मैंने डिटेल में pfizer के डिटेल एनालिसिस करके आपको बताया है, financial share holding pattern chart और मेरे क्या व्यूज है कंपनी के बारे में, सारी चीज़ें डिटेल में मैंने आपको बताई है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आज बात करें तो दो शेयर में मैंने जीटीटी ऑर्डर लगाया हुआ था, वो तो बाद में सडनली मैंने 4 बजे के आसपास देखा तो यहाँ पे आ चुके थे शेयर। हालांकि मैं देख रहा हूँ कि ये बयालीस सौ का भी आज लो मारा था, लेकिन बयालीस सौ पे नहीं आया, कोई बात नहीं, हमने जीटीटी ऑर्डर लगाया था तिरालीस सौ पे, तो तिरालीस सौ पे ही आया है। तो साढ़े तीन सौ रुपये का गेन हमें यहाँ भी था, हम चाहे तो यहाँ भी बेच सकते थे, लेकिन कोई बात नहीं, जब ये शेयर ऊपर जाएगा लगभग पाँच हज़ार के लेवल पे तो थोड़ा थोड़ा बेचना स्टार्ट करेंगे। तो इन दो शेयरों में मैंने आज यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग साथ में बाइंग करी है। एक चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखिए, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने से पहले स्टॉक मार्केट को समझना जरूरी है। वीडियो आपने अभी तक लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब ना किया हो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लाऊं, जब भी मैं किसी शेयर में बाइंग करूं या सेलिंग करूं, उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे।